नमस्कार दोस्तों, बड़ी गुड न्यूज़ है उन तमाम छात्रों के लिए जिनका भी फॉर्म डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी से वेरीफाई हो चुका है और वो छात्रवृत्ति का इंतज़ार कर रहे हैं, क्योंकि pfms के माध्यम से छात्रों का पैसा उनके खाते में भेजे जाने की जो प्रक्रिया है वो शुरू कर दी गई है। आपको लाइव प्रूफ, कई सारे स्टेटस, कई सारे आपको स्क्रीनशॉट्स दिखाने वाला हूं जिसमें छात्रों को पैसा रिसीव होना भी शुरू हो चुका है। यानी कि अभी फॉर्म वेरीफाई हुआ ही नहीं कि फॉर्म जो है पैसा आना भी शुरू हो गया है। साथ ही जिनका वेरीफाई हो चुका है, आप ग्रेजुएशन के हो, पोस्ट ग्रेजुएशन के हो या कोई सा भी आपका कैटेगरी है, मायने नहीं रखता, आपके लिए वीडियो इंपॉर्टेंट होगा। सारी चीज़ें बताऊंगा कि किसका कब तक पैसा आएगा अगर अभी तक पैसा नहीं आया है तो। चलिए वीडियो को शुरू करूं उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं या पहली बार वीडियोस को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट करें, जिससे कि आने वाले समय में कोई भी इंफॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। तो फिर देरी किस बात की, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको सारी जानकारी। हुआ यूं कि 12 तारीख से पहले ताबड़तोड़ छात्रों का फॉर्म वेरीफाई हुआ, 8 को हुआ, 9 को हुआ, 10 को हुआ, 11 को हुआ, इवन दो 12 मार्च 2024 तक छात्रों के फॉर्म को डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी से वेरीफाई किया गया। तो कुछ छात्रों का कहना है कि सर हमारे फॉर्म पर अभी भी कोई निर्णय नहीं आया, यानी कि हमारा फॉर्म अभी भी पेंडिंग है या तो फिर कुछ ना कुछ रीज़न दिखा रहा है, तो हमारा क्या होगा, हमारा कब तक सही होगा। तो आप लोगों को अगर प्रॉब्लम बरकरार है तो आप अपने कॉलेज में बात कर लो। बाकी का 15 तारीख की शाम यानी कि कल शाम को एक बार अपना स्टेटस देख लेना, लगभग जो पेंडिंग बचे हुए फॉर्म हैं वो कल तक वेरीफाई हो जाएंगे और नहीं हुआ तो 17 तक, 17 की शाम तक आप लोगों के फॉर्म पर अंतिम निर्णय हो जाएगा। ज़्यादातर फॉर्म्स इस दौरान रिजेक्ट किए जाएंगे, समझ गए। अब यहाँ से आपको दिखाऊं जिसके लिए वीडियो को मैंने देखिए थंबनेल में जो बातें मेंशन की थी कि इनका 7 मार्च को रिक्वेस्ट भेजा गया था pfms के थ्रू और 9 मार्च को इनका वैलिडेट हो गया है, यानी कि अब इनका पैसा इनके खाते में एक हफ्ते के अंदर क्रेडिट कर दिया जाएगा। जाके चेक कर ले, मे भी अब तक क्रेडिट भी हो चुका हो, क्योंकि आज 13 तारीख बीत चुका है, आज जो डेट है वो है 14 मार्च 2024, समझ गए। एक और यहाँ पे देखिए कि पेमेंट कल की डेट में अप्रूवल हो चुका है, अब कब तक आएगा। ब्रो एक बात बता कि इस बार एक ही इंस्टॉलमेंट में अमाउंट आएगा या दो? देखो बच्चा, अगर तुम एससी कैटेगरी के छात्र हो तो तुम्हारा दो इंस्टॉलमेंट में पैसा आएगा, बाकी हर एक कैटेगरी के बच्चों का पैसा जो है वो सिंगल इंस्टॉलमेंट में आएगा। जैसे UP scholarship का पैसा चेक करना है, UP scholarship का स्टेटस सिंपली गूगल या क्रोम पे C M help dot in type करके सर्च करना है। पहला इंटरफेस खुल के आ जाएगा, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे चले आना है और जैसे आप आओगे फ्रेश रिन्यूअल जो सभी आपका कैटेगरी, आप scholarship का स्टेटस देख लो वेरीफाई हुआ कि नहीं। साथ ही scholarship status on pfms एक ऑप्शन दिख रहा है ना, इस पर क्लिक करके थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाओगे तो आपको कुछ नहीं करना है, आपका अपना बैंक नेम, अकाउंट नंबर और अकाउंट नंबर दोबारा डाल के कंफर्म करके वर्ड वेरिफिकेशन डालना है और साथ ही आपको अपना pfms का स्टेटस कुछ इस प्रकार से देख लेना है बेहद सिंपल तरीके से, समझ गए। तो C M help dot in पे विजिट करो, pfms का स्टेटस।
यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इनका जो भी वैलिडेशन था यानी कि फंड स्टेटस अप्रूव्ड हो चुका है तेरह मार्च की तारीख में। ध्यान से आप देखो, नौ को वेरीफाई वैलिडेट हुआ और इनका तेरह मार्च को अप्रूव्ड हो गया, यानी कि पैसा जो है अप्रूव्ड हो चुका है। अब ये एक हफ्ते के अंदर इनके खाते में क्रेडिट कर दिया जाएगा। बिल्कुल इनकी scholarship आनी हंड्रेड परसेंट तय है, समझ गए। तो अगर आपका भी pfms पे कुछ इस प्रकार से दिखा रहा है तो आपको निश्चिंत हो जाना है, क्योंकि आपका छात्रवृत्ति बहुत जल्द आपके खाते में, इसका मतलब है कि क्रेडिट कर दिया जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं करंट स्टेटस में marks result type mismatch enrolment number roll number marks not match with university uploaded data. तो ओवरऑल यही है कि कुछ बच्चों का स्टेटस एकदम नहीं बदला है, यानी कि जैसा पहले था वैसा अभी भी है। तो उनका सवाल था कि सर ये स्टेटस अब वेरीफाई होगा कि रिजेक्ट होगा, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपने डॉक्यूमेंट्स को जमा किया होगा कॉलेज में और कॉलेज वालों ने डीडब्ल्यू को, तो आपका वेरीफाई होगा, और अगर ऐसा नहीं हुआ है तो रिजेक्ट होना तय है। सत्रह के पहले कभी भी आपका फॉर्म वेरीफाई या रिजेक्ट हो सकता है, लेकिन मेरे कहने पे कल पंद्रह तारीख की शाम यानी कि कल शाम को एक बार अपना स्टेटस आप ज़रूर से चेक कर लेना, कोई ना कोई डिसीज़न आपके स्टेटस पर आ जाएगा। देखो, बहुत ज़्यादा बच्चों का फॉर्म डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी से वेरीफाई भी हुआ है, तो जिनका जिनका वेरीफाई हुआ है, कुछ छात्रों का pfms से पैसा भी आना शुरू हो चुका है, कुछ छात्रों का भेजा जा रहा है, कुछ छात्रों का अप्रूव्ड हो रहा है। तो ओवरऑल इस सिनेरियो जो है वो चलता रहता है। इसके अलावा जो भी कक्षा ग्यारहवीं बारहवीं के हैं, जो भी ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन के छात्र हैं, आइदर वो फ्रेश हो या रिन्यूअल हो, ये मायने नहीं रखता। उन छात्रों के लिए यही कहूँगा कि हाँ भाई, आप इकतीस मार्च 2024 तक इंतज़ार करो। इसके पहले कभी भी आपके खाते में पैसा भेजा जा सकता है अगर आपका फॉर्म यानी कि स्टेटस डीडब्ल्यूओ से वेरीफाइड है। अगर वेरीफाइड है, बैंक बिल्कुल ओके है, तो आपका पैसा इकतीस मार्च तक भेजा जाएगा, वरना संभावनाएं न के बराबर हैं। समझ गए? तो फिलहाल के इस वीडियो में इतना ही। मिलेंगे किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो। जितने लोग वीडियो को देख रहे हो, कम से कम मैं चाहूँगा कि पचास लोग इस चैनल, पचास लोग सब्सक्राइब कर ही दो इस वीडियो पे। समझ गए? पचास सब्सक्राइबर मुझे चाहिए। आप लोग फटाफट से लाइक कर दो और सब्सक्राइब कर दो।